Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो मैंने यहाँ पे पार्ट वन रख दिया है एंड मंथली सीरीज, माफ कीजिएगा मंथली रॉकेट सीरीज वाले स्टॉक वो भी रख दिया है। नया स्टॉक है, डेफिनेटली फोकस कीजिएगा। And G I C R E still positive है, 200 के नज़दीक ये पहुँचता हुआ दिखाई दिया है। देखो कुछ लॉजिक्स प्रॉपर डिस्कस किए हैं, I am sure ये लॉजिक बहुत पसंद आएगा। एक बार अगर पसंद नहीं भी है तो भी एक बार वीडियो जाके जरूर देख लेना। मेरे हिसाब से जो शेयर मार्केट में एक दो साल से है, ठीक है, मिनिमम, ठीक है, वो शायद मेरे हिसाब से ये लॉजिक ज़्यादा पसंद करेंगे और समझ जाएँगे कौन से लेवल पे स्टॉक को फोकस करना चाहिए। ठीक है, वह जाके प्लीज देख लीजिएगा। क्लियर? चलो फटाफट मुद्दे पे आते हैं। अब देखो इंपॉर्टेंट स्टॉक की न्यूज़, हम लोग हमेशा ये पार्ट टू इंपॉर्टेंट होते हैं, क्यों? क्योंकि बहुत सारी न्यूज़ डिस्कस करते हैं। न्यूज़ के देखो मान लो न्यूज़ डिस्कस भी करते हैं, ठीक है, आ, लेकिन स्टॉक उसमें रिएक्ट क्या करेगा, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, हम लोग ये भी डिस्कस करते हैं, ताकि सिर्फ न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, करना क्या है वो भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। न्यूज़ तो मार्केट में कोई भी बता देगा, करना क्या है वो इंपॉर्टेंट है। ओके, एंड then आप लोगों की क्वेरीज फटाफट स्टार्ट करते हैं। देखो एफ आई सेलिंग कर है 200 करोड़ की, आज भी सेलिंग है, डी आई ने खरीदारी की है। सी भले एफ आई ने सेलिंग की है लेकिन आज ज्यादा कुछ नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा नहीं है। मिड कैप्स ऊपर थे, निफ्टी ऊपर था, ठीक है, तो थोड़ा हम लोग पॉजिटिव कंसीडर कर सकते हैं इस चीज को। एफ आई स्टिल नेगेटिव है, ये बात आप फोकस कीजिएगा, क्योंकि अगर ये डेटा कंटिन्यूसली आते रहे तो फिर बहुत ही जल्द मार्केट में प्रॉब्लम थोड़ी क्रिएट हो सकती है, यानी कि एक झटका हो सकता है। आप ये समझो मोटा मोटा झटका हो सकता है, ऐसा नहीं कि क्रैश होगा लेकिन झटका मिल सकता है आपको। डाबर, देखो अब डाबर ने इक्यावन परसेंट का स्टेक खरीद लिया है बादशाह मसाला के अंदर। अगर पूछे सर ये न्यूज़ पॉजिटिव में कल क्या इंट्राडे करूँ, एक बात गांठ बाँध लो कि कोई भी स्टॉक में न्यूज़ की वजह से इंट्राडे करना, ठीक है, मान लो नौ पंद्रह को ये स्टॉक दो परसेंट गैप अप ओपन होते हैं और आप डायरेक्ट कॉल ऑप्शन ले लो, ये बहुत ही बेकार बेवकूफ़ी चीज़ें हो जाती है, ठीक है ना। मतलब मैंने सीरियसली देखा है रिटेल इन्वेस्टर जो नए होते हैं ना, वो पैसे को लॉस करना चाहते हैं, मतलब फेंकना चाहते हैं, ठीक है ना, पब्लिक के सामने। ये चीज़ें मत करो, ओके। ये अगर पुल बैक करेगा तो भी मुझे नहीं लगता ये सस्टेन करेगा, उल्टा शॉर्ट ही करना चाहिए इस बंदे को, ठीक है ना। मतलब कुछ भी मिले शॉर्ट कर दो, कॉल ऑप्शन शॉर्ट कर दो, सिंपल एज that, मैं तो यही बोलूँ, ठीक है। 580 का कॉल ऑप्शन शॉर्ट कर दो या 560 का, ठीक है, और मंथली होल्ड करो। मुझे नहीं लगता ये स्टॉक में कुछ ज़्यादा बड़ी मोमेंटम होनी चाहिए, ओके। बेटर इस स्टॉक को अवॉइड करो ये बंदे को। स्टील सेक्टर, अब सुनो ध्यान से, आ, मुझे क्वेरी आई थी, सी पहले तो आप क्वेरी पूछो ना तो वीडियो देखा करो, ठीक है। वीडियो नहीं देखोगे तो आप ही प्रॉब्लम में आ जाओगे कि सर आप जय सर डायरेक्ट कमेंट में आंसर करेंगे। सभी को मैं कमेंट में आंसर नहीं कर सकता, तो कुछ को कमेंट में आंसर करता हूँ, कुछ को यहाँ पे वीडियो के माध्यम से समझाने की कोशिश कर सकता हूँ, ठीक है। और भाई मैंने आपको आंसर दे दिया है, एक बार चाह के चेकआउट कर लेना। ईमेल हमारी जो सपोर्ट टीम होती है वो पाँच बजे से पहले आपको आंसर कर देती है, ठीक है। उनका रिस्पॉन्स स्टार्ट होता है करीब एक बजे आसपास, वो रिस्पॉन्स करती है स्टार्ट करना ईमेल का, और पाँच बजे तक वो सभी कर देती है, ठीक है। वो डेफिनेटली आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा। और steel sector is moving, what can be the target of Rama and Tata Steel. देखो टाटा स्टील मोमेंटम क्यों किया, क्योंकि चाइना में जो लॉकडाउन थे वो ईज होते हुए दिखाई दिए, और स्टील कंपनीज का सबसे बड़ा जो मार्केट होता है वो चाइना एंड इंडिया है। तो चाइना जो लॉकडाउन ईज करा है उसकी वजह से यहाँ पे स्टील सेक्टर को बेनिफिट हो सकता है। प्लस प्रॉपर्टी सेक्टर के लिए कुछ चाइना करने वाली है, इसकी वजह से भी स्टील, आप सभी को पता है कि प्रॉपर्टी में भाई अगर डेवलप होगा तो स्टील की जरूरत पड़ेगी, तो इसकी वजह से भी यहाँ पे स्टील सेक्टर ऊपर जाते हुए दिखाई दिए और जेफरीज पॉजिटिव हो रहा है। अब देखो मैं जेफरीज को नहीं देखता, ठीक है, अगर कोई जेफरीज की टीम से है तो भाई माफ़ कर दीजिएगा, मैं नहीं देखता, क्योंकि वो लोग पहले मतलब स्टॉक को शायद मेरे हिसाब से पहले बाय कर लेते होंगे, बाद में ये टारगेट देते होंगे, तो मैं ये ज़्यादा फोकस नहीं करता। लेकिन हाँ एक पॉजिटिव समझ सकते हैं, ठीक है। स्टील सेक्टर ऊपर जा रहे हैं, सर कहाँ तक जा सकते हैं? देखो स्टॉक के कंसोलिडेशन ब्रेक होने के बाद काफ़ी अच्छी मोमेंटम है। मेरे हिसाब से ये स्टॉक 125 130 तक मैक्सिमम जाना चाहिए एक दो महीने के अंदर, ठीक है। अब मैं ऐसा नहीं बोलूंगा तीन दिन में जाएगा, ये टाटा स्टील स्टॉक है, ठीक है ना, मतलब लार्ज कैप है, खेलते खेलते नहीं जाएगा, ओके। ये जी आई सी आर ही नहीं है कि भाई आपको पाँच दिन में ये स्टॉक सौ का दो सौ होता हुआ दिखाई देगा, नहीं होगा ये, ठीक है। चांसेस से जा सकता है, लेकिन 130 अभी मैक्सिमम दिखाई दे रहा है, ओके, इंक्लूडिंग सेल ये 110 दिखाई दे रहा है। अगर किसी को एवरेज करना चाहते हैं एज पर माई व्यू करना चाहते हैं कर सकते हैं। मैंने वैसे आपको पहले भी बता दिया था अराउंड अगस्त मंथ के आसपास कि स्टॉक को 90 के आसपास लेना चाहिए, 88, 90, और ये स्टॉक 94 तक गया था, फिर ये वापस ऊपर आ गया, ठीक है। किसी ने लिया होता तो पॉजिटिव है, नहीं लिया तो कोई इश्यूज नहीं, ठीक है। बाकी चांसेस है एवरेज करना चाहते हैं एज पर माई व्यू कर सकते हैं, जा सकता है ये स्टॉक हंड्रेड, हंड्रेड एंड टेन सेल जा सकता है। और जो हिंद कॉपर स्टॉक है वो अराउंड मेरे हिसाब से 140 की पॉसिबिलिटी रखता है, ठीक है। हिंद कॉपर भी अगर आप देखोगे वो 116 तक चला गया है, चांसेस है 140, ये जो एक रेंज है 140 की, वहां तक जा सकता है। तो स्विंग वैसे अच्छा है, लेकिन एक दो महीने की बात है। एनसीसी, देखो एनसीसी को ऑर्डर मिला, इसकी वजह से ये स्टॉक ऊपर गया है 3600 करोड़ के। वैसे हम लोग ये बीटीएसटी में लेने वाले थे, लेकिन स्टॉक ने थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग की तो मैं टेंशन में आ गया था कि भाई दो के नहीं दो, लेकिन चांसेस दिखाई दे रहे कि ये स्टॉक 99 तक जा सकता है। और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना चाहते हैं तो 87 का रखिएगा, थोड़ा डीप 99 तक के टारगेट हो सकते हैं within a few days, 15 days approximately. Sir long term के लिए कैसा है? मैं ना बोलूंगा इसको नीचे के लेवल से लो, ऊपर से नहीं, लॉन्ग टर्म।
एस एम एल इशू, भाई प्रोनाउंस करना थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन हाँ इसकी जो प्रोडक्ट्स आते हैं, व्हीकल्स आते हैं, काफ़ी अच्छे होते हैं और इनकी सेल्स मोर देन डबल होती हुई दिखाई दी based on year to year S, ठीक है, जहां तक मैंने देखा है। यस, 570 का यूनिट बेचा है और पिछले साल 218 था, तो 20% इसकी वजह से ये स्टॉक रॉकेट बनता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। देखो यहाँ पे अब एक बार इसके लॉन्ग टर्म चार्ट देख लेते कैसा है। वैसे गाड़ियां काफ़ी सॉलिड होती है, लेकिन स्टॉक का लॉन्ग टर्म चार्ट काफ़ी हद तक वीक है, ठीक है। अगर सर पूछे किसी के पास है क्या एवरेज करना चाहिए, देखो ये बंदा कैसा है, एक टाइम पे ये स्टॉक 1500 पे था और ये स्टॉक ने 220 20 में हाई, अ, लो बनाया 250 का, ठीक है ना, मतलब ये दो सौ, दो हज़ार सोलह में 1500 का था, तो कितना वॉलेटाइल है ये आप समझ सकते हैं। तो इसके कोई भी टारगेट या सपोर्ट देना बेवकूफ़ी होगी, ठीक है, मैं अभी नहीं दूंगा, लेकिन अगर है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रख सकते हैं, मैं तो यही बोलूँ, और 700 का स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाओ, ठीक है, लॉन्ग टर्म वाले, not short term. Short term के लिए तो अवॉइड ही करना चाहिए स्टॉक्स को। तो मैं बस ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज़ की वजह से फोकस में है। अब फटाफट कुछ क्वेरी ले लेते हैं सर की, अ, डेल्टा कॉर्प कैसा है। देखो दो क्वेरी नहीं ले सकते, एक ही पूछो अगर हो सके तो। वीडियो कभी-कभी लंबे हो जाती है इसकी वजह से मेरे भाई। डेल्टा कॉर्प देखो भाई, डेल्टा कॉर्प शॉर्ट टर्म का तो कोई व्यू नहीं है, आप एवरेज कर लेना थोड़ी बहुत अगर कोई इंटरेस्टेड है। अगर 320 का है, अगर आसपास की बाइंग है तो मत कर लेना, ठीक है, तो अवॉइड। बाकी मेरी सबसे स्टॉक में थोड़ी पुल बैक आएगा, बाद में फॉल कर लेगा, तो लॉन्ग टर्म के लिए अवॉइड। बेस्ट लेवल 140 से 160 डेल्टा कॉर्प का। अरिहंत एक बार पूछा है तो कह भी देते हैं, ठीक है, Arihant capital, see Arihant capital totally sideways है, ठीक है, इसका कुछ नहीं हो सकता। मेरे हिसाब से रिजल्ट से पहले कोई बड़ी मोमेंटम आने भी नहीं चाहिए। रिजल्ट तक का वेट करो, देखेंगे रिजल्ट के बाद क्या होता है, लेकिन स्टॉक टोटली साइडवेज है, ठीक है। अगले क्वेश्चन हो जाती है YES BANK. देखो YES BANK हम लोगों ने पार्ट वन में कवर किया था और मैंने आपको ये भी समझाया था कि YES BANK हम लोगों ने आपको as a monthly rocket series वाला स्टॉक दिया था मंडे, I am sure आप लोगों को याद होगा, जो लोग टेलीग्राम फ्री टेलीग्राम चैनल में है, माई stock market funda, बीस रुपये पचास पैसे के आसपास दिया था, चौबीस तक के टारगेट थे। दो तीन दिन में यहां से देखो यहां तक, ठीक है, तो ये दो तीन दिन में स्टॉक अचीव भी हो गया, बाद में फॉल, और ये अभी ऊपर आ रहा है, ठीक है। अब सर क्या लग रहा है, क्या ये स्टॉक और ऊपर जा सकता है? चांसेस तो है और ऊपर जा सकते हैं, वापस एक बार ऑल टाइम हाई तो टच मारेगा, ठीक है। अब ये देखेंगे बाद में कितना सस्टेन करता है, लेकिन चांसेस तो पूरे है कि ये स्टॉक जा सकता है शॉर्ट टर्म के लिए। आप ये समझो कि कल एक पॉज कैंडल बनाएगा, परसों शायद थोड़ी डाउन कैंडल, एंड then वापस ये ऊपर जाएगा, ठीक है, ये एक बिहेव होता है स्टॉक का, स्टॉक का बिहेव समझोगे, समझ जाओगे आप, ठीक है ना। तो कल एक पॉज कैंडल होगी, चांसेस तो यही दिखाई दे रहा है, फिर एक थोड़ी डाउन कैंडल, फिर एक बड़ी मोमेंटम। एंड, uh, अंबर, एम्बर, ठीक है, YES BANK शॉर्ट टर्म कहाँ तक जाएगा, 24 तक जाएगा। अभी ऑल टाइम हाई को क्रॉस करके सस्टेन करके तो बहुत फाड़ेगा फिर ये। Amber enterprise sir short term है लॉन्ग टर्म का I do bottom fishing in it and yes बहुत तो शॉर्ट टर्म। देखो YES BANK से बेटर पीएनबी फोकस करो, ठीक है ना। अभी के लिए YES BANK को थोड़ा वॉलेटिलिटी होगी तो बेटर है, कंफर्मेशन सिग्नल आने दो अगर फ्रेश बाई करना ही है, ठीक है। मुझे कंफर्मेशन सिग्नल नहीं दिखाई दे रहा उसमें। यस देखो एम्बर में अपने अगर आप बॉटम फिशिंग की है ना तो मैं आपको बोलूंगा अभी अवॉइड करो, ठंडी की सीजन है भाई, एम्बर का कोई काम नहीं है। आपको बॉटम फिशिंग पता है कब करनी है एम्बर में? मार्च मंथ, मार्च को ले लो, जून जुलाई को बेच दो, ये स्टॉक 20-30% आराम से दे देगा एज पर माई व्यू, ठीक है। तो बेटर है इसको अभी के लिए अवॉइड करो, आपको नहीं लेना चाहिए स्टॉक्स अभी, मोमेंटम मेरे हिसाब से तो ज़्यादा करने भी नहीं चाहिए, ओके। अभी इसको अवॉइड करो, थोड़ा ये और नीचे आएगा या रिजल्ट तक का वेट कर लो, no fresh buy no average. अगर एवरेज किया है लॉस बड़ा है तो फिर कोई बात नहीं, होल्ड कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन नो एवरेज अभी करना। PVR देखो मैडम ने पूछा था, PVR मैंने लिया है इक्कीस सौ सत्तावन से और I want to pull out, और मेरी average price where should I average, ठीक है, कॉस्ट टू कॉस्ट लाने के लिए, और ये स्टॉक यहाँ पे है PVR। I think मैंने जो PVR आपको थोड़ा बोला था शायद डर गए होंगे बहुत सारे लोग, लेकिन क्या बोल सकते हैं, फैक्ट दिखाई दे रहा है तो ठीक है ना, फैक्ट जैसा ही दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे आप सभी को पता है कि नई पठान मूवी आने वाली है, शाहरुख खान, ठीक है, बिग बैनर, ओके। अब मान लो जस्ट मैं एग्जांपल बोल रहा हूँ, मैं नहीं चाहता कि वो फेल हो जाए, लेकिन जस्ट एग्जांपल फेल हो गई तो ओके, तो ब-, बहुत नेगेटिव रिएक्शन पड़ेगा फिर यहाँ पे थिएटर्स पे, ठीक है ना। देखो हम लोग होते हैं शेयर मार्केट वाले, फेल होने से हम लोग को कोई फर्क नहीं पड़ता, फेल हो गई मूवी या हिट होगी, शेयर मार्केट के बंदे क्या करते हैं, वो फोकस करते हैं स्टॉक्स पे, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं अभी के लिए, देखो मैं एवरेज नहीं बोलूंगा, अगर एवरेज करना है तो ये जो आपको 1200 या 1100 दिखाई दे रहा है वहां पे करो, इतना जल्दी एवरेज करना बेवकूफी होगी, ठीक है। अब मान लो ये पठान मूवी आ रही है, अगर ये हिट हो जाती है तो स्टॉक्स में पुल बैक आएगा, 2000 तक भी ये चला जाए, ठीक है ना, ओके। तो अभी के लिए उसकी वजह से ऐड करना बेवकूफी होगी। अगर आ जाता है 2000 पे तो बेच देना, लेकिन अभी ऐड नहीं करना है, करीब 1400 के नीचे जाए तब आप एवरेज कर लेना, ओके। तो ये चीजें ध्यान में रखना। और थायरो केयर एक आखिरी कंसिडर कर लेते हैं।
देखो थायरोकेयर बॉटम आउट हो रहा है। अब मैं डराना नहीं चाहता, ठीक है, किसी को, लेकिन किसी ने थायरोकेयर के बारे में बहुत स्ट्रांग पूछा था। ग्लैंड फार्मा देखो अभी ग्लैंड फार्मा थोड़ा डिले हो गया, लेकिन थायरोकेयर बॉटम आउट है तो वो डिस्कस करते हैं। ओके, देखो अब जो आई थिंक टाटा ग्रुप शायद यहाँ पे घुस रहा है ये सेक्टर में, ठीक है, तो बहुत प्रॉब्लम होने वाली है सभी थायरोकेयर जैसी कंपनीज को, ठीक है, मेट्रोपोलिस थायरोकेयर मेरे हिसाब से ये और पिटना चाहिए और ये स्टॉक का बॉटम बहुत खराब नीचे आएगा, ये 400 तक भी आ सकता है, तो इसको मेरे हिसाब से अभी के लिए अवॉइड कर लेना और अगर 400 के आसपास मिलता है तो एवरेज कर लेना, ठीक है। अभी के लिए नो फ्रेश बाय, अगर है कॉस्ट के नियर है, नियर बाय लॉसेस है, मेरे हिसाब से एग्जिट कर लेना चाहिए, ठीक है। छोटा लॉसेस है तो की बात है, 2-4% का, ओके, बेटर है अवॉइड। तो होप मैं बस आज का वीडियो समझ होगा, पसंद आया होगा। अगर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं, मेंबरशिप है 900 पर मंथ की, अगर इंटरेस्टेड है ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर हमारे लिंक से Demat अकाउंट ओपन करना होगा और अगर आप उसमें ट्रेड करते हैं तो हम लोग आपको 5 महीने की फ्री मेंबरशिप प्रोवाइड करते हैं, अगर इंटरेस्टेड है तो की बात है, ठीक है। क्लाइंट आईडी ओपन करने के बाद आप ऐसा हो तो माफ कीजिएगा, अकाउंट ओपन करने के बाद आप क्लाइंट आईडी हमको ईमेल कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।